Hello friends, welcome to my YouTube channel Sudha's home. आज मैं लेकर आई हूँ एक और नई recipe, gajar ka halwa. gajar ka halwa हम सबका फेवरेट होता है। आज आप देखेंगे कि मैंने इस वीडियो में बहुत ही आसान तरीके से हलवा बनाया है। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। ये मैंने 400 ग्राम गाजर लिए हैं। इन्हें हम अच्छी तरह से धुलकर इसे छील लेंगे। छीलने के बाद गाजरों को कद्दूकस कर लेंगे। कद्दूकस करने के लिए मैंने लिया है ये वेजिटेबल चॉपर। आप अपनी सुविधा के अनुसार गाजरों को कद्दूकस कर लें। अब हम ऐसे ही अपनी गाजरों को कद्दूकस कर लेंगे। ये हमारी गाजर कद्दूकस हो चुकी है। gajar ka halwa बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की आवश्यकता पड़ती है, चलिए देखते हैं। गाजर लिए हमने 500 ग्राम, खोया लिया है 200 ग्राम, चीनी ली है 150 ग्राम, 5 से 6 काजू लिए हैं, 6 से 7 बादाम लिए हैं, 4 से 5 इलायची लिए हैं। gajar ka halwa बनाने के लिए मैं नॉन स्टिक कढ़ाई का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप प्रेशर कुकर या अपनी सुविधा के अनुसार हलवा तैयार कर सकते हैं। गाजर को मैं अब कढ़ाई में डाल दूँगी। गाजर को मैंने पहले अच्छे से धुलकर गाजर को निचोड़ लिया था। gajar ka halwa बनाने का सबका अलग अलग तरीका होता है। अब मैं इसमें चीनी ऐड कर दूँगी। अगर आप 1 या 2 किलो का gajar ka halwa बना रहे हो तो पहले गाजर से जो पानी निकलता है उसे जला दें, उसके बाद ही चीनी ऐड करें। अब आप सोच रहे होंगे कि मैंने गाजर के साथ ही चीनी क्यों ऐड की, वो इसलिए कि मैं थोड़ा सा ही हलवा तैयार कर रही हूँ। जब भी आप आधा किलो या उससे कम हलवा तैयार कर रहे हो तो उसके साथ ही चीनी को ऐड कर दें। अब हम गाजरों को 15 से 20 मिनट के लिए गाजरों को ढककर पकाएंगे। अब बीच बीच में इसे चेक करते रहेंगे। ये आप देख सकते हैं कि गाजरों से हमारा पानी अलग हो चुका है। अब इसे पानी में हम गाजरों को पकाएंगे और इसे तब तक पकाएंगे जब तक कि पानी हमारा जल ना जाए। अब गाजरों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद इसको थोड़ी देर और पकाते हैं, तो इसे फिर से ढक देंगे। अब हम इसे दोबारा चेक कर लेंगे कि गाजर हमारी पक चुकी हैं या नहीं। उंगलियों के बीच दबाकर गाजरों को चेक कर लेते हैं। तो ये आप देख सकते हैं कि गाजर हमारी पक चुकी है। अब हम इसे ढककर नहीं पकाएंगे और इसे तब तक पकाएंगे जब तक कि गाजरों से सारा पानी जल ना जाए। गैस का फ्लेम अब हाई कर देंगे। करीब 20 मिनट के आसपास ये हलवा तैयार हो जाता है। अब इसे हम करछली से दाब दाब कर सारे पानी को जला लेंगे। बस आपको यही ध्यान रखना है कि गाजरों में बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए। जब सारा पानी जल जाए उसके बाद ही आप खोया ऐड करें। तो ये आप देख सकते हैं कि हमारी गाजरों से पानी सारा जल चुका है। अब इसमें हम ऐड करेंगे खोया को।
खोया मैंने घर का बना हुआ लिया है। घर के बने हुए खोए से हलवा ज़्यादा टेस्टी बनता है। अब हम खोए को गाजरों में अच्छे से मिल, मिलाएंगे। गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे। तो ये आप देख सकते हैं कि खोया हमारा गाजरों में अच्छे से मिल चुका है। अब हम गैस को बंद कर देंगे। अब इसमें हम ऐड करते हैं चॉप किए हुए काजू बादाम, इलायची को भी ऐड कर देंगे। अब इन्हें हम अच्छे से मिलाएंगे और ऐसे ही एक से दो मिनट इसे कढ़ाई में चलाते रहेंगे। और अब इसे हम एक प्याले में निकाल लेंगे। तो ये हमारा gajar ka halwa बनकर तैयार हो चुका है। उम्मीद करती हूँ आपको यह वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो इसे लाइक करते जाइएगा, शेयर भी कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि अगली वीडियो जब भी आएगी तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। तो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए bye bye. Thanks for watching my video.